Hello my beautiful soul family, hope कि आप सभी लोग अच्छे हैं और अपने लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। यूनिवर्स से मैं प्रे करती हूँ कि आप सभी लोगों के सारे विशेस पूरे हो जाए और जैसे ज़िंदगी आप चाहते हैं वैसे ज़िंदगी आप सभी लोगों को मिले। वेल, आज का जो हमारा टॉपिक है जो कि बहुत ही पसंदीदा है एंड बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट भी है, ठीक है, सभी के लिए, सभी के लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ठीक है, और मुझे ऐसा लगता है द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो होता है मैरिज। और मैरिज के बारे में पता चल जाए कि किससे होगी शादी, तब बात ही क्या है, ठीक है। तो एग्जैक्टली आपको यहाँ पे यही पता चलने वाला है कि आपकी शादी होने वाली है किससे, हु विल यू मैरी, और शादी होगी तो कब होगी, कैसे मिलोगे इस पर्सन से, कब मिलोगे, कहाँ मिलोगे, कौन से कंट्री के होंगे, कौन से स्टेट के होंगे, ये सब आपको पता चलेगा। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पे ये पता चलने वाला है वो ये है कि जिससे आपकी शादी होने वाली है, क्या आप उस पर्सन से मिल चुके हैं या फिर अभी मिलना बाकी है। मतलब कि आपके ये पास्ट के पर्सन होंगे या प्रेजेंट के पर्सन होंगे, आपके कोई क्रश हो सकते हैं, या फिर ये जो पर्सन है कोई न्यू पर्सन आपके लाइफ में आएंगे। और इस पर्सन के साथ आपकी जर्नी कैसी होगी, मतलब आपका शुरुआत इस पर्सन के साथ कैसा होगा, मैरिड लाइफ कैसा होगा, ठीक है, एक एक पल आप लोग कैसे गुजारेंगे और जो भी स्ट्रगल्स आएंगे, सेक्रीफाइस आएगा, वो भी मैं यहाँ पे डिस्कस करके बताऊंगी। और उसके साथ साथ जो इंजॉयमेंट आएगा, जो खुशियाँ होंगी, जो ब्लेसिंग, सरप्राइजेस, वैसे अबंडेंस, ठीक है, स्पिरिचुअलिटी, ये सब में आप लोग कैसे कदम रखेंगे, इस क्या चीज़ें जो है अपने लाइफ में रिसीव करोगे, अपने मैरिड लाइफ में किस तरीके से आपका ट्रांसफॉर्मेशन होगा आपके हस्बैंड के साथ, आपके वाइफ के साथ, अपने जेंडर के अकॉर्डिंग करके देखिएगा, क्योंकि रीडिंग सभी के लिए ये सब बातें यहाँ पे पता चलने वाली है। लेकिन सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि आपके पर्सन कैसे है और कैसा है इनका नेचर, आप अपने करंट पर्सन से मैच कर सकते हैं और लव मैरिज होगी, अरेंज मैरिज होगी, ये भी आपको पता चलेगा। साथ साथ यहाँ पे आपको ये भी पता चलेगा कि आपके जो futurespouse हैं उनका PHYSICAL APPEARANCE कैसा है, चाहे वो चेहरा हो या फिर पूरा बॉडी हो, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताने वाली हूँ। जोडियक साइन हो, नेम इनिशियल हो, कंट्री स्टेट हो गया एंड प्रोफेशन हो गया, एंड बहुत सारी चीज़ें हैं, लव लेटर हो गया इनके तरफ से, सब कुछ। तो जल्दी से पहले लाइक एंड सब्सक्राइब करके अलाइन हो जाइए, फैमिली मेंबर बन जाइए और personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और insta id के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Gmail मिलेगा, तो Gmail पे आप डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं और insta id का जेन्युइन लिंक मिलेगा, उसे क्लिक करेंगे तो आप जेन्युइन insta id पे पहुंचेंगे। बाकी सारे फेक एंड फ्रॉड है, अवेयर रहिएगा, मैं नंबर नहीं देती हूँ, ठीक है। तो अपनी जल्दी जल्दी बुकिंग कीजिए, देर किस बात की। और दुनिया के किसी भी कोने में है तो भी आप रीडिंग ले सकते हैं, अपने क्रश के लिए भी रीडिंग ले सकते हैं कि क्या उनसे शादी होगी या नहीं होगी। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा, मज़ा आएगा। और अपने दोस्तों के बीच में भी शेयर कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स फैमिली के बीच में, जिनको भी इस तरह की रीडिंग की ज़रूरत है। और मुझे तो ऐसा लगता है ये चैनल ही शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत इस तरह के ब्यूटीफुल रीडिंग्स मैं हमेशा डालती हूँ, हर टाइप की रीडिंग, चाहे वो करंट फीलिंग हो या कुछ भी हो, ठीक है। सो यहाँ पे ये रीडिंग टाइमलेस है, male female L G B T Q community, first second third marriage वाले सभी लोग देख सकते हैं, ठीक है। कोई भेदभाव यहाँ पे नहीं होने वाला, सभी लोग देखेंगे, सोल है ये मैटर करता है। ऑलराइट, सो अब मैं आपको बता देती हूँ कि आप सभी लोगों को पाइल सिलेक्शन कैसे करना है, क्योंकि अभी मैं आपको बता दूंगी, उसके बाद मैं आपको आराम से पॉज करके दिखाऊंगी ताकि अपना समय लेके आप लोग सेलेक्ट कर पाए, ठीक है। सो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग है और कुछ लोग कार्ड के थ्रू जाना चाहेंगे तो कार्ड भी है। तो सबसे पहले बात पाइल वन, दो पाइल है, आप अपने बर्थ डेट के अकॉर्डिंग सेलेक्ट कीजिए। वन से फिफ्टीन के बीच में अगर आपको बर्थडे आता है तो पाइल वन आपकी रीडिंग होगी किसी भी मंथ में। और आपके लिए जो कार्ड है पाइल वन वो है आपका Romance एंड connection का, ठीक है। ऑलराइट, पाइल टू अगर आपका बर्थडे सिक्सटीन से थर्टी वन के बीच में आता है तो पाइल टू आपकी रीडिंग होगी और आपके लिए जो कार्ड है वो है लिसन डीपली का। This is for pile two. So आपको इंट्यूटिवली सेलेक्ट करना है। भगवान ईश्वर जीसस अल्लाह वाहिगुरु जिनमें भी आप बिलीव रखते हैं उनका नाम लेके अपने कार्ड को सेलेक्ट कीजिए या फिर अपने डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प है, क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप अपने पाइल पे पहुंच जाएंगे और अपनी रीडिंग को एंजॉय करेंगे और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेंगे। सो, मैं पॉज करके दिखाती हूँ, उसके बाद मैं मिलूंगी आपको आपके रीडिंग पे। हे पाइल वन, होप कि आप अपने इस बर्थ डेट को सेलेक्ट करके आए हैं या फिर आपने सेलेक्ट किया है इस beautiful Romance and connection card को। सो देखते हैं कि आपकी शादी किससे होगी और जिससे आपकी शादी होने वाली है, क्या आप उस पर्सन से ऑलरेडी मिल चुके हैं, ठीक है। और अगर नहीं मिले हैं तो कब, कैसे, कहाँ इस पर्सन से आप मिलने वाले हैं। तो बिल्कुल जल्दी से पॉजिटिव हो जाइए, लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। मैरिड लाइफ कैसा होगा एंड जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो सब कुछ मैं यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ। So please God give me accurate message. Personal के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और insta id के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। किसी भी टॉपिक पे आप अपनी personal reading ले सकते हैं, मैरिज हो, लव लाइफ हो, करियर हो, हेल्थ से रिलेटेड हो, पास्ट लाइफ रिग्रेशन हो या जो कुछ भी हो। और अपने फैमिली फ्रेंड्स किसी के लिए भी रीडिंग ले सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। दुनिया के किसी भी कोने में तो भी ले सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको insta id का जेन्युइन लिंक मिल जाएगा, ये बात ध्यान रखिए। सो, यहाँ पे कुछ एनिमल विस्पर कार्ड्स के थ्रू भी इंफॉर्मेशन देखेंगे कि आपके जो पर्सन है futurespouse वो कैसे होंगे nature wise and looks wise भी, क्योंकि PHYSICAL APPEARANCE के बारे में भी मैं आपको डेफिनेटली बताने वाली हूँ, ठीक है। ऑलराइट, ओके। सबसे पहले यहाँ पे मैं ये चीज़ बता देना चाहती हूँ कि एक बहुत ही रोमांटिक पर्सन से शादी होगी आपकी, बहुत ही रोमांटिक, बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक पर्सन आपके लाइफ में आएंगे। ऐसा हो सकता है कि अपने लाइफ में आपने कभी भी एक रोमांटिक connection को नहीं फील किया, ना इंजॉय किया है। कोशिश की है आपने बहुत बार कि कोई ऐसा पर्सन मुझे मिल जाए, लेकिन कभी आज तक ऐसा हो नहीं पाया। लेकिन ये आप जान लीजिए कि आपके डेस्टिनी में लिखा है कि आपको एक बहुत ही ब्यूटीफुल रोमांटिक पार्टनर मिलेंगे। और आपकी डेस्टिनी में क्या क्या लिखा है इसको जानने के लिए आप मेरी वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। और भी मैंने वीडियोस आज ही डाला है, वो ज़रूर जाके चेक कीजिए, ठीक है। ऑलराइट, तो सबसे पहले यहाँ पे ये चीज़ क्लियर है कि एक बहुत रोमांटिक कनेक्शन आपके FUTURE SPOUSE के साथ, मतलब हस्बैंड वाइफ अपने जेंडर के अकॉर्डिंग कीजिएगा, उनके साथ होगा, इसमें कोई शक नहीं है। और कैसा कनेक्शन होगा तो बहुत केयरिंग कनेक्शन भी होगा, कनेक्शन तो होगा ही होगा, बहुत टाइप के कनेक्शन होंगे, तो वो सब यहाँ पे डिस्कस मैं करके आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहला यहाँ पे कार्ड है बैलेंस का। एक तो यहाँ पे ये चीज़ क्लियर हो रहा है कि आपके पर्सन बहुत ही ज़्यादा एक स्थिर दिमाग वाले, स्वाभिमानी, बहुत ज़्यादा स्टेबल पर्सन हो सकते हैं। हर एक मामले में बहुत ज़्यादा बैलेंस्ड होना, चाहे वो प्रोफेशनल लाइफ हो या पर्सनल लाइफ हो। इनको देख कर भी ऐसा लगेगा कि ये बहुत ज़्यादा अपने लाइफ में खुश हैं, ठीक है, सेटिस्फाई है, सेल्फ सेटिस्फाई ये बहुत ज़्यादा होंगे, ठीक है। इनका जन्म हो सकता है, मतलब बर्थडे इनका 14 को पड़ता होगा, बर्थ डेट हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि इस पर्सन का चेहरा या फिर स्किन कह सकते हैं, या तो सेंसिटिव हो सकता है या बहुत सॉफ्ट हो सकता है, ठीक है। अगर ओवरऑल फेस की बात की जाए तो मे बी राउंड फेस हो सकता है, मे बी, या फिर ऑब्लॉन्ग हो सकता है या ओवल फेस हो सकता है, and may be square face भी होने के चांसेस यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। स्क्वायर हो सकता है और हार्ट शेप होने के चांसेस है। तो ये सारे कुछ शेप्स मुझे दिखाई दे पड़ रहे हैं। तो सबसे पहले ऐसा हो सकता है कि स्क्वायर हो और जॉ लाइन इस पर्सन का मुझे शार्प दिखाई दे रहा है, काफ़ी शार्प होगा इस पर्सन का जॉ लाइन, ठीक है। और उसके साथ साथ मे बी पॉइंटेड चीन हो सकता है इस पर्सन का, ठीक है, पॉइंटेड चीन होगा, बहुत ही ब्यूटीफुल हार्ट शेप फेस हो सकता है। बहुत सारे लोगों की रीडिंग हो रही है तो मुझे बहुत सारे एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। उसके साथ साथ मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि symmetrical and nearly round face भी हो सकता है। मतलब होता ना कि ये साइड थोड़ा सा अलग होना, ये थोड़ा सा साइड ये वाला अलग होना, ऐसा कुछ नहीं होगा। इनका फेस मुझे बहुत ज़्यादा सिमेट्रिकल दिखाई दे रहा है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है, एकदम परफेक्ट दिखाई दे रहा है। ऐसी एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रही है। कुछ लोगों के लिए इनका फेस जो है डायमंड शेप का भी हो सकता है, एंगुलर टाइप हो सकता है, पियर टाइप हो सकता है, ठीक है। बॉटम में थोड़ा सा मुझे हेवी कुछ लोगों के लिए दिखाई दे रहा है, ठीक है। टेन से टेन से ट्वेंटी परसेंट लोगों के लिए लग रहा है कि इनका जो बॉटम वाला फेस होगा वो थोड़ा हेवी बड़ा हो सकता है, वाइट ये चीज़ है। तो आप जो है अपने पर्सन से मैच कर सकते हैं। बात यहाँ पे यह है कि इंसान बहुत अच्छे होंगे। अच्छे कहने का मतलब है कि ये बहुत ज़्यादा कॉपरेट करना, कॉम्प्रोमाइज़ करना। तो देखिए शादी जब होगी ना तो उस वक्त भी ये चीज़ काम आएगा। ये जो एनर्जी इस पर्सन के अंदर है कॉम्प्रोमाइज़ कर लेने का, ऑफिस में, वर्क प्लेस पे या घर में, ये बड़ा काम आने वाला है मैरिड लाइफ में, ठीक है। तो आप दोनों का जो रिश्ता है वो काफ़ी ज़्यादा इनके तरफ से बैलेंस्ड रहेगा, आपके तरफ से भी रहेगा डेफिनेटली, लेकिन इनके तरफ से एक ज़बरदस्त बैलेंस मुझे दिखाई दे रहा है आपके मैरिड लाइफ में। और ये एकदम परफेक्ट टाइमिंग में ये पर्सन आपकी लाइफ में इंटर करेंगे। दो वीक के अंदर ये पर्सन आपके लाइफ में इंटर कर सकते हैं, ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है।
ठीक है, एक चीज़ यहाँ पे ये है कि इनका जॉ जो है, जॉ लाइन हो सकता है कुछ लोगों के लिए 90% लोगों के लिए और कुछ लोगों के लिए थोड़ा सा हैवी हो सकता है। ये चीज़ मैंने क्लियर करके बता दिया है। ठीक है, तो आपके जो पर्सन है, ये पर्सन मुझे बहुत ही ब्यूटीफुल दिखाई दे रहे हैं। और हेयर कलर की अगर बात की जाए तो इस पर्सन का हेयर कलर में भी ब्राउन भी हो सकता है या ब्लॉन्ड हेयर कलर हो सकता है। ठीक है, इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। आईज़ की बात की जाए तो मे बी इस पर्सन का आईज़ राउंड हो सकता है, गोल, ठीक है, या आलमंड हो सकता है, ठीक है, और चांसेस है कि डाउन टर्न आईज भी हो सकता है। ठीक है, डीप सेट आईज या फिर अप टर्न भी इस पर्सन का, अप टर्न डेफिनेटली बहुत ब्यूटीफुल आईज होगा इस पर्सन का, और उसके साथ साथ राउंड या आलमंड आईज है तो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल आईज होगा। ठीक है, ये चीज़ क्लियर है। अब और भी कार्ड्स देखते हैं। तो सबसे पहले है एस ऑफ फायर की एनर्जी। आपके जो पर्सन है उनका zodiac sign Aries, Leo, Sagittarius हो सकता है। जब आप अपने लाइफ में, अपने प्रोफेशनल लाइफ में एक न्यू अपॉर्चुनिटी को रिसीव कर रहे हैं, उस वक्त ये पर्सन आपकी लाइफ में आ सकते हैं। जब कभी आपका करियर एडवांसमेंट हो रहा है, ठीक है, करियर में कुछ कर रहे हो या फिर कहीं नया जॉब आप ज्वाइन कर रहे हैं, उस वक्त ये पर्सन आपकी लाइफ में आ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ क्लियर है कि जब ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे, आपका लाइफ पूरा का पूरा, पूरा का पूरा बदलने वाला है। ठीक है, आपका लाइफ स्टाइल पूरा का पूरा बदल जाएगा। ऐसी एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये कार्ड क्लियरली बता रहा है कि आपके लाइफ लाइफ में कोई न्यू पर्सन आएंगे, समथिंग कुछ नया होने वाला है, समवन न्यू। ठीक है, तो ऐसा हो सकता है कि शायद आप इस पर्सन से अभी नहीं मिले हैं और अभी मिलना बाकी है। ये चीज़ यहाँ पे मैं क्लियरली देख पा रही हूँ। उसके साथ साथ यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद आप कोई बिजनेस वगैरह करना चाह रहे हैं या इन फ्यूचर कुछ बिजनेस करेंगे, उस दौरान भी ये पर्सन आपको मिल सकते हैं। इनका मुझे बॉडी बहुत फिट एंड फाइन दिखाई दे रहा है, बहुत स्ट्रांग हो सकते हैं और बेली वगैरह जो पेट वगैरह वो बिल्कुल भी निकला हुआ नहीं होगा, एकदम बिल्कुल फिट एंड फाइन टाइप ये पर्सन होंगे। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा फोकस्ड पर्सन होंगे और सेंसुअल एनर्जी भी बहुत अच्छी होगी, मतलब बहुत रोमांटिक होंगे। ऐसा नहीं है कि इनके अंदर कुछ फीलिंग ही नहीं है, बहुत फीलिंग होगा इस पर्सन के अंदर। ठीक है, और यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि अपने घर में मम्मी पापा के इकलौते ये हो सकते हैं या इकलौती ये हो सकती हैं। ठीक है, ये चीज़ है जिसकी वजह से इनको बहुत ज़्यादा लाड प्यार में पाला गया है, पोसा गया है। ऑलराइट, उसके बाद यहाँ पे मैं इस पर्सन के बारे में बताना चाहती हूँ कि जब भी ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे तो कुछ नया गुड न्यूज़ या न्यू बिगिनिंग को लेकर आएंगे। उस दिन आपका कुछ अच्छा हुआ रहेगा, ठीक है, आपके फैमिली में कुछ अच्छा हुआ रहेगा, उसी दिन ये पर्सन आपके लाइफ में आते हुए दिखाई पड़ रहा है। देखिए, लव मैरिज के भी चांसेस है, अगर आप करना चाहते हैं अपने करंट पर्सन से शादी तो उनसे हो सकती है, ठीक है, लेकिन उसके पहले आप दोनों का रिश्ता बहुत ब्यूटीफुल होगा, रिन्यूअल होगा, बॉन्डिंग स्ट्रांग होगी, देन होगी। वैसे ज़्यादा चांसेस मुझे यहाँ पे न्यू पर्सन के दिखाई दे रहे हैं। कोई न्यू पर्सन आएंगे, उनके साथ रिलेशन में आ सकते हो या डायरेक्टली मैरिज प्रपोजल आ सकता है, अरेंज मैरिज वो एक अलग बात है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई न्यू पर्सन हो सकते हैं, ये थोड़े चांसेस ज़्यादा है। आपके ये जो पर्सन है ये होंगे कैसे नेचर वाइज, इनको बोल्ड बन के रहना, इनको डेयरिंग टाइप रहना, ये चीज़ इनको बहुत पसंद है और इनको हंसी मजाक करना, फन करना बहुत ज़्यादा पसंद आता होगा। इनको चैलेंज को एक्सेप्ट करना, उसको हराना बहुत अच्छा लगता होगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड और प्रोग्रेसिव पर्सन है, बहुत ग्रो करने वाले, बहुत ग्रोथ इस पर्सन की लाइफ में हुआ भी है। ये ऐसे इंसान है जो कि कभी आलस में घिरे हुए नहीं रहते, बल्कि बहुत ज़्यादा एक्शन लेते हैं। इनको ट्रैवलिंग बहुत पसंद होगा, बहुत ज़्यादा ट्रैवल भी करते होंगे और उसके साथ साथ इनका लाइफ बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट भरा दिखाई दे रहा है। ठीक है, मतलब ये पर्सन जो है स्पार्क से भरे हुए दिखाई पड़ रहे हैं और फिजिकली तो बहुत ही ज़्यादा मुझे फिट एंड फाइन टाइप दिखाई पड़ रहे हैं। ठीक है, एक चीज़ मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि इनके अंदर बहुत सारे सेंसेस होंगे, जैसे कि सेंसेस ऑफ अर्जेंसी। ठीक है, कुछ ऐसा गलत होने वाला है या कुछ अलर्ट रहने की ज़रूरत है या कुछ ऐसा होने वाला है, तो उससे ये बहुत ज़्यादा सतर्क हो जाते होंगे। ठीक है, जो चीज़ें होने वाली हैं उस चीज़ को पहले ही फील कर लेते होंगे। ऐसे इस पर्सन के अंदर भगवान ने एनर्जी अलग से दी होगी। बहुत बड़े लेवल पे नहीं होगा, लेकिन हाँ छोटे लेवल पे हो सकता है। देखिए शादी के बाद की अगर बात की जाए तो ये आपको लेकर बहुत बिजी हो जाने वाले हैं, आपको लेकर बिजी होंगे, आपको छोड़कर नहीं, बहुत ज़्यादा इंगेज रहेंगे आप में। ठीक है, और आपके साथ जैसे कभी कुछ घर खरीदना, फर्नीचर्स खरीदना, कार खरीदना, कुछ भी खरीदना, तो जो भी बेसिक नीड होते हैं उसको आपके साथ ये पूरा करेंगे। देन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा फन एक्साइटमेंट होने वाला है। ठीक है, ये वाली एनर्जी यहाँ पे क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे आपके लिए कार्ड है सिक्स ऑफ एयर। ये सिक्स ऑफ एयर मतलब कि सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। ठीक है, six of air swords and उसके साथ साथ यहाँ पे ट्रिप की एनर्जी दिखाई दे रही है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि क्या हम शादी के बाद हनीमून पे जा सकते हैं या नहीं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यस, आप दोनों हनीमून पे जाएंगे। ठीक है, और जब ये पर्सन आपके लाइफ में आएंगे तो ऐसा हो सकता है कि पहला वाला शादी जो मैरिड लाइफ है वो आपका ख़त्म हो रहा है, उसके बाद इस पर्सन से आप शादी कर रहे हो। कुछ लोगों के लिए है एनर्जी फर्स्ट सेकंड वाले हो सकते हैं, सिंगल पेरेंट हो सकते हैं, तो उनके लिए भी है ये एक ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन कि यस डेफिनेटली यहाँ पे आप लोगों का डिफ़िकल्ट सिचुएशन ख़त्म होगा, आपके पर्सन आपको लेकर कहीं दूसरे जगह शिफ्ट हो रहे हैं। ये कार्ड जो है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके मैरिड लाइफ के लिए। ये कार्ड आपको क्लियरली बता रहा है कि कहीं ना कहीं आपको मेंटली अपने करंट सिचुएशन को छोड़ देना चाहिए। ठीक है, तभी आपके लाइफ में ये न्यू पर्सन इंटर करेंगे और ये हेल्प भी करेंगे आपको कि आप जो है अपने करंट सिचुएशन को जो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है उसको छोड़कर आप अपने लाइफ में आगे बढ़े।
ठीक है, ये कार्ड आपको ये भी बता रहा है कि शायद आप अपने करंट रिलेशन को छोड़कर या करंट पार्टनर को छोड़कर किसी न्यू पर्सन के पास आपको खुद आगे बढ़ना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं है कि आप बेईमान हो, आप बेईमान नहीं है, आपको खुद आगे बढ़ते हुए मैं देख पा रही हूँ कि आपको आगे बढ़ना पड़ेगा और उसके बाद कोई न्यू पर्सन आपके लाइफ में आएंगे। ये भी चांसेस है कि कोई दूर देश से या दूर कंट्री स्टेट से आपके जगह पे मुझे आते हुए ये पर्सन दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, ये कहीं ना कहीं अपने भी पुराने हर्ट्स को, ओल्ड हर्ट, पेन, टोरमेंट को रिलीज करके आपकी तरफ आ रहे हैं। तो सिचुएशन दोनों का एक जैसा हो सकता है, जैसे ये भी तकलीफ़ में, आप भी तकलीफ़ में, दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा सिंपैथी दे रहे हैं, प्यार कर रहे हैं, दोनों एक दूसरे की लाइफ में चेंजेस लेकर आ रहे हैं और साथ साथ आगे बढ़ रहे हैं। ये वाली है एनर्जी। तो अगर मैरिड लाइफ की बात की जाए तो ये बहुत सीरियस होंगे। क्यों? क्योंकि इनको हर एक चीज़ पता है दुख तकलीफ़ का, तो ये बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन और स्टेबिलिटी बनाकर रखने वाले हैं। चाहे आप दोनों के बीच में कितने भी क्योज या हार्डशिप आए, ये कभी किसी तीसरे पर्सन को शामिल नहीं होने देंगे रिश्ते में। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे एनर्जी है दिस वन। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये वो इंसान है जिन्होंने अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा टेंशन, कंपटीशन देखा है। मतलब इनको ना, मतलब इनके अपने लोग ही बहुत ज़्यादा प्रताड़ित करने की कोशिश की है, बहुत ज़्यादा दबाने की कोशिश की है, अपने रिलेटिव, अपने दोस्त यार, ऐसे ऐसे लोगों से इन्होंने सामना किया है। मतलब जान रहे कि ये मेरे दोस्त हैं, फिर भी ठीक है, फिर भी इनको बहुत ज़्यादा तंग किया गया है। तो ये चीज़ है। उसके बाद यहाँ पे है आपके पर्सन, देखिए कितने प्रीसियस हो सकते हैं। ये एकदम बहुत, एक बहुत ही ज़बरदस्त एंड स्ट्रॉन्ग एनर्जी इस पर्सन के अंदर होगी ही होगी। बहुत ही प्रीसियस इंसान होंगे, जिसके भी लाइफ में जाते होंगे उसके, उसको जीत ही लेते होंगे, उसको इम्प्रेस कर ही जाते होंगे। देखिए अगर लिप्स की बात की जाए कि कैसे पहचान सकते हैं, तो फुल लिप्स हो सकता है इस पर्सन का, या हैवी अपर लिप्स हो सकता है, वाइड लिप्स हो सकता है, हार्ट शेप लिप्स हो सकता है, ओवर शेप हो सकता है, डाउन टर्न लिप्स हो सकता है, हैवी अपर लिप्स मैंने बताया, और may be round shape lips हो सकता है इस पर्सन का। ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज़ क्लियर है कि आपके पर्सन को पाने के लिए बहुत सारे लोग आगे पीछे पड़े हुए हैं, क्योंकि ये प्रीसियस बहुत है, सिर्फ आपके नज़र में नहीं होंगे, बहुत सारे लोगों के नज़र में होंगे। उसके बाद फिर से है द लायन की एनर्जी। हम्म, बिल्कुल मुझे राजा एंड रानी वाली एनर्जी यहाँ पे आपके पर्सन के लिए, FUTURE SPOUSE के लिए दिखाई दे रही है। उसके बाद आपके जो पर्सन है, एक चीज़ यहाँ पे क्लियर है कि इनको PHYSICAL ACTIVITIES बहुत पसंद होगा, घूमना फिरना, वॉकिंग करना, हाइट भी इनका बहुत अच्छा हो सकता है, काफ़ी फिट एंड फाइन होंगे। उसके बाद यहाँ पे है, देखिए ये जो पर्सन है इनके पास कुछ कैट वगैरह या फिर कैट वगैरह हो सकता है, या फिर इनको, अ, बहुत ज़्यादा लगाव हो सकता है एनिमल्स से।
ठीक है, ये ऐसे इंसान हैं जितना हो सके उतना लड़ाई झगड़ों से बचते हैं, अपनी एनर्जी को बचा के रखते हैं और उसके साथ साथ ये बहुत रिलैक्स करते हैं। मतलब जब सोते हैं तो आप देखोगे कि कितने ज़्यादा ये पर्सन क्यूट लगेंगे आपको। ठीक है, ये चीज़ यहाँ पे मुझे क्लियरली दिखाई दे रहा है। उसके बाद कुछ और भी यहाँ पे मैसेजेस क्लैरिफाई करते हैं कि ये जो पर्सन है ये कैसे है, ज़ोडिएक साइन एंड कुछ हाउसेस भी देख लेंगे कि इनका हाउस कौन सा स्ट्रांग हो सकता है। ठीक है, जिससे आपको कुछ और भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलेगा। Please God give me accurate message. देखिए, कहीं भी हो दुनिया के किसी भी कोने में अपनी personal reading ज़रूर बुक कीजिए और किसी भी टॉपिक पे अपनी personal reading ले सकते हैं। मैरिज हो, लव लाइफ हो, करियर हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको जेन्युइन लिंक मिल जाएगा insta id का। ठीक है, देन यहाँ पे ज़ोडिएक साइन है, ऑलराइट, तो यहाँ पे फोर ज़ोडिएक साइंस मैंने ले लिया है। ठीक है, सबसे पहला ज़ोडिएक साइन आपके लिए है एरीस। हम्म, देखिए एरीस ऐसे होते हैं जो कि मतलब वैसे तो किसी से ज़्यादा फ्रेंडशिप भी नहीं करते, अलूफ टाइप होते हैं, बहुत ज़्यादा फ्रेंडली नहीं होते हैं, लेकिन कभी ये किसी का बुरा भी नहीं चाहते हैं। ठीक है, तो मुझे यही चीज़ दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन होंगे ये बहुत ही ज़्यादा अपने से मतलब रखने वाले कह सकते हैं कि इंसान होंगे। कुछ लोग इनको मतलबी बोलते होंगे लेकिन मतलबी नहीं होंगे। ये बहुत इनकी डायनामिक एनर्जी होगी, डायनामिक के साथ साथ बहुत सारा इम्पल्सिव एक्शन भी लेते होंगे। इनका एलिमेंट तो फायर ही होगा और इनका रूलिंग प्लैनेट जो है वो मार्स होगा। ये कुछ क्रिस्टल वगैरह पहनते होंगे, जैसे एमेथिस्ट पहनते होंगे। ठीक है, ये सब हो सकता है। और ये जो पर्सन है ये बहुत सारे रिचुअल्स भी करते होंगे, सिनेमन से हो गया। ठीक है, सक्सेस के लिए कुछ भी कर जाए। और इनका फेवरेट कलर होगा रेड, ऑरेंज एंड वाइट। ठीक है, इनको ना तीता खाना, ठीक है, तीखा खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद आता होगा। चिली हो गया, पेपर हो गया, ये सब बहुत ही ज़्यादा क्या करते होंगे, अपने खाना में यूज़ करते होंगे, खाते ही होंगे। कुछ मैगी खा लिया तो चिली पाउडर, ठीक है, ऊपर से, या फिर कुछ भी खा लिया, ठीक है, तो इनको चिली पेपर वगैरह बहुत ही ज़्यादा पसंद होगा। इनकी एनर्जी एक एम्परर की एनर्जी है। ठीक है, इनकी एनर्जी क्या है, एक एम्परर की एनर्जी है, मतलब बहुत रोमांटिक भी होना, बहुत रिस्पॉन्सिबल भी होना। इनको फेवरेट फ्लावर इनका हो सकता है टुलिप, इनको टुलिप बहुत ज़्यादा अच्छा लगता होगा। और रोज़ मैरी के सेंट यूज़ करेंगे, हो सकता है फर्स्ट टाइम मिले ये पर्सन आपको तो रोज़ मैरी का सेंट इन्होंने यूज़ कर रखा हो। ठीक है, इनको हो सकता है एरो वगैरह चलाना बहुत अच्छे से आता होगा। ठीक है, धनुषबाजी जिसे कहते हैं वो उनको बहुत अच्छे से आता होगा। हो सकता है स्कूल टाइम में इन्होंने कॉलेज टाइम में सीखा हो। ठीक है, कहीं ना कहीं ये पर्सन आपके लाइफ में इग्नाइट करने के लिए आ रहे हैं आपके पाथ को, क्योंकि इनकी एनर्जी सैजिटेरियस की भी आ चुकी है। तो ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा सुपीरियर कॉन्फिडेंस और एंथुजियास्टिक पर्सन होंगे, जिसको अपने ऊपर बहुत भरोसा होगा और बहुत किस्मती वाले होंगे। ठीक है, बहुत किस्मत अच्छा होगा, चमकता होगा और अथॉरिटी पावर पोजीशन होगा इस पर्सन के पास। लिब्रा है इस पर्सन का ज़ोडिएक साइन। आप दोनों के रिश्ते में हमेशा एक बहुत ही ब्यूटीफुल बैलेंस रहेगा, एक दूसरे के बीच में इक्वालिटी होगी। ठीक है, उसके साथ साथ मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों मिलके चैलेंजेस भी फेस करेंगे, ठीक है, थ्राइविंग करेंगे जैसे कह सकते हैं।
उसके साथ साथ मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपके जो पर्सन है उनका ज़ोडिएक साइन एक्वेरियस भी हो सकता है, एरिस, सैजिटेरियस, लिब्रा, एक्वेरियस, ये जो है आपके पर्सन के ज़ोडिएक साइन हो सकते हैं। इनको शुरू से ही बहुत ज़्यादा मन था कि मैं इंजीनियर बनूं, ठीक है, मैं साइंस के फील्ड में जाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे ये पर्सन साइंस के फील्ड में है और बहुत कुछ कर रहे हैं। अगर इनकी पसंद देखी जाए तो इनको पसंद है, हाउस कार्ड में इंपॉर्टेंट है इनका इलेवेंथ हाउस, और इनको यूनिवर्स पसंद है, सोशल ओकेजन, फ्रेंड्स, दोस्त यार सबके साथ घूमना फिरना, ठीक है, और बड़े बड़े विशेष मांगना, ठीक है, किसी के विशेष को पूरा कर देना, ये सब इनको बहुत ज़्यादा पसंद होगा। तो सबसे पहले इनको जो सबसे ज़्यादा पसंद में है वो है इंडिपेंडेंट रहना, ठीक है, इंडिपेंडेंस बहुत ज़्यादा पसंद है, चैलेंजिंग वर्क इनको बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है, हमेशा चार्ज रहना, बीइंग इन चार्ज, एक्शन लेना, ठीक है, अलोन टाइम स्पेस लेना, अकेले समय बिताना, काइंड पीपल के साथ उठना बैठना, स्पाइसी फूड खाना, ठीक है, मैंने पहले ही बताया, सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा होगा, म्यूज़िक भी इनका बहुत पसंद अच्छा होगा, बहुत बेस्ट होगा, और इनको कंपटीशन करना बहुत अच्छा लगता होगा, ठीक है, और कोई भी अपना काम भी करते होंगे तो बहुत स्पीडली करते होंगे, बहुत जल्दी करते होंगे, और उसके साथ साथ बहुत शार्प डिसीजन मेकिंग करते होंगे और बहुत ज़्यादा अच्छा डिसीजन मेकिंग करते होंगे, बहुत जल्दी भी करते होंगे और उसके साथ साथ परफेक्ट करते होंगे, ठीक है। चिल टाइप ये पर्सन है, मतलब किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा माथे पे उठा लेना, टेंशन ले लेना, उस टाइप का इनका नेचर नहीं है, बहुत चिलैक्स करते होंगे, वैसी वाली एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पे एट हाउस है, ये एट हाउस आपको बता रहा है कि आपके जो पर्सन है ये किसी के साथ अगर प्यार करेंगे तो उसके साथ इंटेंसली, बहुत इंटेंशनली कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है, बहुत इंटेंसली जो है कनेक्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं ये पर्सन आपके साथ। इनके आने के बाद आपके लाइफ में बहुत सारे सोर्सेस, बहुत सारे रिसोर्सेस ओपन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। कुछ चीज़ें ऐसी है जैसे कि इनको बिल्कुल ही पसंद नहीं है किसी के ऊपर डिपेंड होना, ठीक है, ये कभी भी किसी के ऊपर डिपेंड नहीं होना चाहेंगे। और ये पर्सन बहुत जल्दी बोर होते होंगे रूटीन को फॉलो करते करते, लेकिन हाँ रूटीन वर्क करते होंगे, ठीक है। इनको बॉस रहना पसंद होगा कि मेरे अगल बगल जितने भी लोग हैं वो सिर्फ डाउन ही रहे, ठीक है, ये थोड़ा सा इनका हो सकता है। जैसे कि मेरे सामने कोई बॉस बन जाए, ये नहीं हो सकता, ठीक है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा सीरियस होंगे, ये भी चीज़ है। और उसके बाद यहाँ पे है कि ये किसी को अपना बैकबोन नहीं बनाते। हो सकता है कि आप इनके बैकबोन बन जाओ, ठीक है, लेकिन ये किसी को अपना बैकबोन नहीं बनाने वाले हैं। उसके बाद मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके पर्सन के अंदर कॉन्फिडेंस तो बहुत ही ज़्यादा है, सेल्फ कॉन्फिडेंस, करेज, बिलीफ और किस्मत भी बहुत अच्छा है, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है। अब देखते हैं कि आपके ये जो पर्सन है इनका नेम इनिशियल क्या है, पहले देखते हैं। Please God give me accurate message, क्या हो सकता है नेम इनिशियल। सबसे पहले है यहाँ पे एल, ठीक है, first name, second name, third name कुछ भी होगा तो आप मैच कीजिएगा एन। देन यहाँ पे है G, please God give me accurate message, W, E, Y U T. Three last लेंगे। Please God give me accurate message for my dear viewers. J V, last one is O. ठीक है, first name, second name, third name कुछ भी हो सकता है। अब यहाँ पे देखते हैं कि आपके जो पर्सन है वो कौन से कंट्री के हैं। Please God give me accurate message. ये सारे कंट्रीज आपके भी हो सकते हैं, आपके पर्सन के भी हो सकते हैं, हनीमून के लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। सबसे पहले है पेरू, यूएसए के भी हो सकते हैं आपके पर्सन, ठीक है, पोलैंड के हो सकते हैं और मे बी ये पर्सन इंडिया के भी होंगे, ठीक है। एंड देन है यहाँ पे रशिया, मॉरिशियस, डेनमार्क, और देखते हैं यहाँ से three, Algeria, Antigua and Barbuda, and last यहाँ पे है आपका अर्मेनिया। तो यहाँ पे कुछ और भी कार्ड्स बचे हुए हैं, उसके थ्रू भी देख लेते हैं कि आपके पर्सन कहाँ के हो सकते हैं। सो, अपनी positivity लाइक एंड सब्सक्राइब करके यहाँ पे जल्दी से भेज दीजिए ताकि आपके लिए एक्यूरेट मैसेज आए। Please God give me accurate message for my dear viewers. Laos, Jordan, then यहाँ पे है आपका भूटान, एंड एक लास्ट है वो है आपका यहाँ से दिस वन, ये है आपका तुर्कमेनिस्तान, ठीक है। Please God give me accurate message for my dear viewers. यहाँ से फोर लास्ट देख लेते हैं। सबसे पहले है यहाँ पे आपका Costa Rica, Belgium, Nepal and last one is United Kingdom. तो ये सारे कंट्रीज हैं जहाँ से आपके FUTURE SPOUSE होंगे। अब देखते हैं ये जो पर्सन है कौन से स्टेट के हो सकते हैं। सबसे पहले वेस्ट बंगाल के हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये पर्सन गुजरात के हो सकते हैं, दिल्ली के हो सकते हैं, मे बी उड़ीसा के भी हो सकते हैं, आप खुद भी हो सकते हो, ठीक है, महाराष्ट्र के भी हो सकते हैं, ऑलराइट, ठीक है। मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि शायद आपके पर्सन मध्य प्रदेश के भी हो, ठीक है। थ्री लास्ट लेंगे तो थ्री में है आपका झारखंड, मेघालय, कर्नाटका, ठीक है, आसाम के भी हो सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहती हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आपके पर्सन आपके लाइफ में कब तक आएंगे, FUTURE SPOUSE, ठीक है। आ चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है, ऑलराइट, और आएंगे तो मुझे ऐसा लग रहा है सडनली, मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई सडनली आपके लाइफ में आया है, कुछ दिनों पहले आया है लेकिन आया है, वो हो सकता है आपका FUTURE SPOUSE, ठीक है। एंड, uh, रेनी सीजन में आएंगे, मतलब रेनी सीजन तो आपका आ ही चुका है, तो अब ये पर्सन जो है ये भी आएंगे और बहुत रोमांटिक वे में आएंगे। उसके बाद यहाँ पे है, अ, देखिए कुछ लोगों के लिए डिले भी हो सकता है या फिर बहुत डिले आपने फेस किया है तो आप खुश हो जाइए क्योंकि रेनी सीजन में आपको मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है ऐसा हो सकता है कि ये पर्सन आपसे दूर चले गए थे, कुछ लोगों के लिए पास्ट के पर्सन हो सकते हैं, मतलब कि ये पर्सन आपसे किसी कारण की वजह से कुछ ऐसा हुआ जिसको होल्ड करके रखे निगेटिव एनर्जी को और आपसे दूर हो गए, लेकिन अब ये पर्सन उस चीज़ से निकल के आपकी तरफ आते हुए दिखाई दे रहे हैं। कमिंग फ्राइडे को आ सकते हैं, कमिंग फ्राइडे को कॉल मैसेजेस आ सकता है। 23 सितंबर से लेके 22 अक्टूबर के बीच में ऑटम सीजन में शादी हो सकती है आपकी। जून जुलाई, जून तो आपका चला गया, तो हो सकता है कि जून में ही आप इस पर्सन से मिले हो एक दो वीक पहले, और या फिर जुलाई में 20 जुलाई तक मे बी इस पर्सन से आप मिल सकते हैं आगे आने वाले एक वीक के अंदर, ठीक है। सो अब देखते हैं ये पर्सन आपको क्या लव लेटर देना चाह रहे हैं। जल्दी से बताइए गॉड, क्या है लव लेटर मेरे व्यूअर्स के लिए उनके FUTURE SPOUSE की तरफ से। सबसे पहले है दिस वन, ये शायद ऐसा कहना चाहते हैं या फिर इन फ्यूचर जब आपसे शादी हो जाएगी तो ये पर्सन अगर थोड़ी देर के लिए भी अगर आपसे दूर होंगे ना तो आपको ऐसे कहेंगे I have never missed anyone as much as I missed you, ठीक है। तो मतलब ये पर्सन आपको बहुत पसंद करेंगे, बहुत प्यार करेंगे और ये कहना चाहेंगे और ये कहना चाहते हैं, कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है ऑलरेडी है, तो ये कहना चाहते हैं कि मैंने कभी भी किसी को इतना मिस नहीं किया है जितना मैंने तुम्हें मिस किया है, तो मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद है आई हैव मैनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। देखिए यहाँ पे आपके जो पर्सन है हो सकता है कि बहुत लविंग हो, बहुत केयरिंग हो, लेकिन शुरू में या फिर बाद में हो सकता है उतना अपने तरीके से जो लव शो करना होगा वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उठा के करेंगे, ठीक है। तो ये प्यार तो आपसे बहुत करेंगे लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उठाने पे इनका ज़्यादा ध्यान रहेगा। उसके बाद यहाँ पे क्या है, how can I explain you what you mean to me, मतलब आप इनके लिए सब कुछ हो जाओगे, आप इनके लिए पूरी दुनिया हो जाओगे, आप इनके लिए क्लाउड्स हो गए, आप इनके लिए माउंटेन हो गए, आप इनके लिए झील हो गए, रिवर हो गए, ओशन हो गए, सीज हो गए, सब कुछ हो गए, यूनिवर्स हो गया आप इनके लिए, ठीक है। दिस वन, मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद किसी से आप बहुत प्यार किए हो और आप विश कर रहे हैं कि वो पर्सन मुझे मिल जाए और मेरी उससे शादी हो जाए, तो शायद उनके साथ आपका जो कर्मा है वो रिलीज हो जाएगा, सब खत्म हो जाएगा और आप दोनों एक सोलमेट जर्नी में आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे और भी मैसेजेस हैं जैसे कि no one can ever take your place in my heart, तो आपको ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा याद करेंगे, जहाँ भी रहोगे बहुत प्यार करेंगे, आपके पिक्चर्स को हमेशा देखकर किस किया करते रहेंगे, ठीक है। जब आप ऑफिस में रहोगे या ये ऑफिस में तो हमेशा मिस करते रहेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है मिस भी करेंगे और आपकी पिक्चर को देखकर किस भी करेंगे। साथ साथ ये पर्सन ये भी कहना चाहते हैं कि तुम्हारी जगह तो खैर कोई नहीं ले सकता, कोई भी नहीं ले सकता, और इसीलिए कहना चाहते हैं I will wait for you, मैं तुम्हारा अभी भी इंतज़ार कर रहा हूँ कि जल्दी से मेरे लाइफ में आओ और हम दोनों शादी के बंधन में बन जाएं, ठीक है। कुछ लोगों के लिए पास्ट के पर्सन हो सकते हैं, तो वो कहना चाहते हैं गिव मी वन चांस। अब देखते हैं कि आपके जो पर्सन है ये आपको फर्स्ट टाइम कहाँ मिलेंगे। जू, डिपार्टमेंट स्टोर, और देखते हैं book store, airport, out of station मिल सकते हैं, फैमिली के बीच में मिल सकते हैं, ठीक है, अब्रॉड में मिल सकते हैं, पब, ऑलराइट। देन ये पर्सन रेलवे स्टेशन पे मिल सकते हैं, स्टोर, मोबाइल स्टोर, एंड और देखते हैं cyber cafe, unexpectedly, work place, temple and last one is mall. ठीक है, तो ये सारे हो गए प्लेसेस जहाँ पे आप अपने पर्सन से फर्स्ट टाइम मिलने वाले हैं। अब देखते हैं कि इस पर्सन का प्रोफेशन क्या है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होता है। देखते हैं, सबसे पहले प्रोफेशन है बिजनेसमैन या बिजनेस वुमेन। ठीक है, मे बी ये पर्सन राइटर हो सकते हैं, मे बी ये जो पर्सन है बैंक पीओ हो सकते हैं। ठीक है, और देखते हैं एनिमेशन फील्ड, ठीक है, game maker, air force officer, doctor भी हो सकते हैं आपके पर्सन, मे बी ये पर्सन एडवोकेट हो सकते हैं। ठीक है, उसके बाद चांसेस है कि आपके जो पर्सन है वो एक प्रोफेसर हो, मैजिशियन हो, पेंटर हो, डांसर हो, रिपोर्टर हो, सर्जन हो। ठीक है, योगा इंस्ट्रक्टर होने के भी चांसेस हैं, आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर, आईएफएस ऑफिसर या फिर state PCS officer, police officer भी हो सकते हैं। एंड देन लास्ट है यहाँ पे आपका magician, income tax inspector, robotic engineer, hardware engineer, algorithm और एरोनॉटिकल इंजीनियर, जज। देन ये person secretary, electrician, solder, forest ranger या फिर सेल्स पर्सन हो सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे आपको बता दिए कि इस पर्सन का प्रोफेशन क्या हो सकता है। ठीक है, सो अब मैं आपको बताती हूँ कि आपके जो पर्सन है इनका लव लैंग्वेज क्या होगा, मतलब कैसे ये पर्सन आपको ट्रीट करने वाले हैं आफ्टर मैरिज। ठीक है, या फिर शादी से पहले भी, क्योंकि नेचर तो एक ही जैसा होगा ना, इसलिए सबसे पहले ये जो पर्सन है हमेशा आपके लिए कुछ थॉटफुल, मतलब सोच समझ कर कुछ अच्छा सा, कुछ ब्यूटीफुल सा जो आपसे सूट करे, आपको पसंद आए, वो आपके लिए ख़रीद सकते हैं। ठीक है, आपके ऊपर हमेशा अटेंशन बना के रखेंगे शादी के बाद भी, और कभी भी इंटरेस्ट नहीं खोने वाले हैं। ठीक है, ये हमेशा आपके सामने अच्छी अच्छी बातें ही किया करेंगे, कुछ निगेटिव बातें नहीं करेंगे जिससे आप हर्ट हो जाएं या बुरा मान जाएं, इसलिए हमेशा ये पर्सन आपसे अच्छी ही बातें किया करेंगे, अब्यूसिव वर्ड यूज़ नहीं करेंगे। ठीक है, और हाँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग हनीमून पे ज़रूर जाएंगे। ठीक है, हमेशा ये पर्सन कहीं भी कुछ भी जगह पे चले गए, किसी कारण की वजह से छोड़कर, तो ये पर्सन आपके लिए हमेशा कुछ ना कुछ छोटे छोटे सरप्राइजेस तैयार करके रखेंगे, प्रेजेंट, गिफ्ट, ठीक है, ग्रीटिंग कार्ड्स के थ्रू, ऐसा मुझे लग रहा है। और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आप दोनों के बीच में इंटीमेट कॉन्टैक्ट भी होगा। ये आप इसके लव लैंग्वेज मुझे दिखाई दे रहा है आपके हस्बैंड आपके वाइफ के। उसके साथ साथ ये जो पर्सन है wanting to fall asleep tightly in your arms, जब भी ये पर्सन आपको या आपके बगल में सोएंगे तो आपको जोर से गले लगाकर मुझे सोते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इनको आपके साथ वॉक करना, बहुत सारा आपको कॉम्प्लीमेंट देना, अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करना, ठीक है, और बहुत इज्जत के साथ, ये इनका लव लैंग्वेज हो सकता है। और ही और she must be your protector. ये जो पर्सन होंगे, जो आपके हस्बैंड वाइफ, जिसके लिए भी आप रीडिंग को देख रहे हैं, ये बहुत ही ज़्यादा आपको प्रोटेक्ट करेंगे। इस वे में हो सकता है थोड़े पॉजिटिव पोसेसिव हो जाए, ठीक है, थोड़े से ऑब्सेसिव हो जाए, लेकिन ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। ये पर्सन आपको लेकर बहुत सीरियस होंगे। देखते हैं ये पर्सन आपको क्या लव सॉन्ग डेडिकेट करना चाहते हैं। Please God give me accurate message. Okay, सबसे पहले है यहाँ पे crazy for you by Madonna. यहाँ पे डायरेक्टली आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि मैं तो तुम्हारे लिए पागल हूँ, I am crazy for you. Thousand mile by Tove Lo, ठीक है। तो ये सॉन्ग, एक दो सॉन्ग और देख लेते हैं। My dilemma by Selena Gomez and last one is dress by Taylor Swift. तो आपके ये जो पर्सन है ये सारे सॉन्ग्स आपको डेडिकेट कर रहे हैं और हो सकता है कि इन सारे सॉन्ग में आपको ये पर्सन इमेजिन करो करेंगे या फिर करते हो, ठीक है। सो जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, लाइन हो जाइए, फैमिली मेंबर बन जाइए। personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और insta id के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। किसी भी टॉपिक पे आप रीडिंग ले सकते हैं, मैरिज हो, लव लाइफ हो, करियर हो, पास्ट लाइफ रिग्रेशन हो, दुनिया के किसी भी कोने में तो भी आप अपनी personal reading ले सकते हैं, चाहे कनाडा हो, यूएसए, कोई भी जगह हो, ठीक है। और किस, किसी भी टॉपिक पर रीडिंग ले सकते हैं। Gmail insta id तो शो किया है, लेकिन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको insta id का जेन्युइन लिंक मिलेगा, उसे क्लिक करेंगे तो आप जेन्युइन insta id पहुंच जाएंगे। ओके, सो चलते हैं, बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, अपनी फैमिली का भी। हे पाइल टू, होप कि आप अपने इस बर्थ डेट को सेलेक्ट करके आए। 16 से 31 के बीच में आपका बर्थडे आता होगा, या फिर आपने चूज किया है अपने इस ब्यूटीफुल लिसन डीपली कार्ड को। सो देखते हैं कि आपकी शादी किससे होगी, क्या इस पर्सन से आप ऑलरेडी मिल चुके हैं या अभी इस पर्सन से आपको मिलना है बाकी। So please God give me accurate message for my dear viewer. सबसे पहले मैं बताऊंगी पर्सनैलिटी, किस तरह की इस पर्सन की पर्सनैलिटी हो सकता है, नेचर हो सकता है, ये सब कुछ आपको पता चलेगा। जल्दी से पहले लाइक एंड सब्सक्राइब करके अलाइन हो जाइए, फैमिली मेम्बर बन जाइए और personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और insta id के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। किसी भी टॉपिक पे आप अपनी personal reading ले सकते हैं, दुनिया के किसी कोने में भी है तो भी आप अपनी personal reading ले सकते हैं और किसी भी टॉपिक पे। ऑलराइट, यहाँ पे कुछ Astrology कार्ड्स भी सेलेक्ट कर लेते हैं, ले लेते हैं। तो बिल्कुल आप सभी लोग पॉजिटिव रहिए। यहाँ पे प्लैनेट कार्ड भी देखेंगे एंड साथ साथ जोडियक कार्ड भी देखेंगे एंड इनका हाउस देखेंगे कि कौन सा हाउस जो है इनका स्ट्रांग हो सकता है, ठीक है, किस तरीके से, अ, जो हाउसेस हैं इनके ऊपर अफेक्ट डालते हैं, वो सब यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ।
और राइट, फेक एंड फ्रॉड से अवेयर रहिएगा, मैं नंबर नहीं देती हूँ। Please God give me accurate message for my dear viewers. देखिए, कोई ऐसा इंसान आपके लाइफ में आ रहा है और कहीं ना कहीं आप ऐसे इंसान को, अ, डिज़र्व करते हैं जो कि आपको बहुत प्यार से सुने और समझे। ठीक है, ऐसा हो सकता है कि आपने अपना हंड्रेड परसेंट पास्ट के रिलेशन में दिया है, लेकिन कभी भी आपको कोई ऐसा इंसान नहीं मिला जो कि आपको सुने, समझे और डीपली सुने। ठीक है, डीपली आपसे लव करे। तो इतना आप जान लीजिए कि जिससे आपकी शादी होगी वो इंसान आपको बहुत ही ज़्यादा प्यार करेंगे और वो इंसान बहुत ही ज़्यादा डीपली आपके साथ कनेक्टेड होने वाले हैं। ऐसा कोई इंसान आपके लाइफ में आएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कार्ड, यह है लिसन डीपली का कार्ड। ये लिसन डीपली कार्ड आपको ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं आप इस पर्सन को ऑलरेडी जानते हैं। अपने दिल को सुनिए और समझिए, आप ऐसा फील कर पाएंगे कि ये इंसान ऑलरेडी आपके लाइफ में है। तो कोई ऐसा इंसान आपके लाइफ में आ रहा है जिसके साथ आपका दिमाग से नहीं, ठीक है, यस मेंटली भी कनेक्शन होगा, टेलीपैथिक कनेक्शन तो होगा, लेकिन सबसे पहले जो आप दोनों के बीच में कनेक्शन होगा वो एक कह सकते हैं माइंड टू माइंड से पहले हार्ट टू हार्ट कनेक्शन होगा। ठीक है, यस। एंड अगर इस पर्सन की पर्सनालिटी देखी जाए तो वो भी मैं आपको बताती हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों के बीच में बहुत सारे सिमिलैरिटीज़ हो सकते हैं। ठीक है, जैसे स्किन टोन हो गया, फेस का कटिंग हो गया, बहुत सारी चीज़ें आप दोनों की मैच कर सकती हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। ठीक है, हेयर कलर हो गया, फेवरेट कलर हो गया, पसंद भी एक जैसा हो सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो आपने कार्ड, आपके लिए जो कार्ड आया है वो है फोर ऑफ फायर की एनर्जी। मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है कि शादी बड़े ही, अ, मतलब कह सकते हैं कि धूमधाम के साथ, बड़े रीति रिवाज के साथ, जैसे आप करना चाहते हो वैसे हो रही है। और साथ साथ इनके भी कुछ एक्सपेक्टेशन होंगे, क्योंकि आप दोनों की शादी हो रही है ना, तो इनका भी कुछ ना कुछ एक्सपेक्टेशन होगा कि हाँ मेरी शादी ऐसी होनी चाहिए। तो आपका पसंद और उनका पसंद दोनों का कॉम्बिनेशन जो है गजब का होने वाला है। और दोनों मिलके जब शादी करेंगे और जिस तरीके से आप लोग अरेंज करेंगे, अरेंजमेंट होगा, वो बहुत ही ब्लेसिंग्स से कह सकते हैं, ब्लेसिंग से कम नहीं होगा, आप दोनों के लिए ब्लेसिंग होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बताना चाहती हूँ कि आपके ये जो पर्सन है, अरेंज मैरिज का प्रपोजल भी आ सकता है। यहाँ पे चांसेस आया है इसलिए मैं बता रही हूँ। ऐसा हो सकता है कि आप चाहो कि मैं अरेंज ही मैरिज कर लूँ। अब देखिए यहाँ पे आपके पर्सन होंगे कैसे, ठीक है। एंड इनकी थोड़ी सी मुझे क्लोरिक पर्सनालिटी दिखाई दे रही है। क्लोरिक पर्सनालिटी वो होती है जो कि बहुत प्रैक्टिकल इंसान होते हैं, प्रैक्टिकल भी होते हैं, सक्सेसफुल भी होते हैं, इंडिपेंडेंट भी होते हैं और गोल ओरिएंटेड होते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा एनालिटिकल होते हैं, लॉजिकल होते हैं। उसके साथ साथ कह सकते हैं कि बहुत टफ माइंडेड इंसान होते हैं ये लोग। तो वैसे इस पर्सन की मुझे यहाँ पे पर्सनालिटी दिखाई दे रही है, ठीक है। और ये ऐसे इंसान होंगे जो मतलब जो भी काम किया उसको पूरा किया, कमिटमेंट दिया तो उसको पूरा करना है तो करना है एट एनी कॉस्ट, ठीक है। जान पर बनाएगी लेकिन मैं करके रहूँगा या मैं करके रहूँगी, वैसे वाली आपकी पर्सन की पर्सनालिटी है। इसी वजह से मैं देख पा रही हूँ कि उन्होंने जो भी अपने लाइफ में, अ, कैरी किया है उसको कंप्लीट भी किया है, ठीक है। और मेलनक्लॉनिक पर्सनालिटी भी कुछ लोगों के लिए हो सकती है। जैसे ये बहुत ज़रूरी है जो अभी मैं आपको बताने वाली हूँ। मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन बहुत लॉयल होंगे, बहुत केयरफुल, ट्रेडिशनल भी होंगे, रिस्पेक्टफुल भी होंगे, बहुत शांत, बहुत कॉन्फिडेंट, ऑर्डरली, ठीक है, और पेशेंट। ये सारी एनर्जी इस पर्सन के अंदर कूट कूट कर भरी होगी। तो ये जो फोर ऑफ फायर की एनर्जी है, सबसे पहले ये क्लैरिफाई करती है कि आपके जो पर्सन है उनका ज़ोडिएक साइन एरिस, लियो, सैजिटेरियस भी हो सकता है, ठीक है। फायर साइन के है चांसेस बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन थोड़े बहुत हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आपके जो पर्सन है ये आपसे पहले रिलेशनशिप में आ सकते हैं और जब ये कमिटमेंट देंगे और बहुत अच्छे से अपने कमिटमेंट को निभाते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। बहुत कॉन्फिडेंट और बहुत अच्छा फील करने वाले हो। एक टाइम ऐसा रहा कि आप अपने लाइफ में बहुत अकेले रहे, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा लोनलीनेस में रहे और ये भी बहुत ज़्यादा लोनलीनेस में रहे हैं। ये पर्सन आपके लिए एक स्पिरिचुअल टीचर की तरह हो सकते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। और ये पर्सन बहुत लंबे समय तक हो सकता है मेडिटेशन का क्लास हो गया, योगा क्लास हो गया, ये सब किए हैं ये पर्सन, ठीक है। तो ये सब है इस पर्सन के अंदर एनर्जी। दैट्स दैट्स वाई यहाँ पे मुझे ये बहुत ज़्यादा cheerful, curious, creative, optimistic, energetic type person दिखाई दे रहे हैं। इम्पल्सिव भी हो सकते हैं और मे भी ऐसा हो सकता है कि इतना ज़्यादा वर्कaholic हो, काम करते हो, वर्क करते हो, बिजी रहते हो, जिसकी वजह से ये पर्सन थोड़े से इम्पल्सिव हो जाते हो। लेकिन अच्छी बात है कि असर्टिव है, गोल ओरिएंटेड टाइप है। ये इंसान वो है जो कि अपने बारे में, अपने बारे में एक एक चीज़ जानते हैं, ठीक है। जैसे इनको कोई आकर एडवाइस देगा कि तुम ये कर लो, तुम्हारे ऊपर ये वो सब सूट करेगा, तो ये कहते होंगे कि तुम्हें मतलब बताने की ज़रूरत नहीं है, मैं परफेक्ट हूँ, मैं सही हूँ, ठीक है। कुछ लोग हैं जो कि इनको मैनिपुलेट करने के लिए आते होंगे, उनको ये इस तरह से जवाब देते होंगे। तो इन्होंने अपने बारे में बहुत कुछ जान लिया है, इनकी बहुत सारी सेल्फ डिस्कवरी हो चुकी है। और ये इंसान जो है ऐसा नहीं है कि बहुत रूड होंगे, बहुत एग्रीएबल पर्सन होंगे, एग्री कर जाते होंगे, ठीक है। और ऐसा मुझे लग रहा है कि बहुत इंट्यूटिव इंसान भी है, तो इनको जो सही लगता होगा उस पर एग्री करते होंगे। और ये बहुत ज़्यादा इमेजिनेटिव इंसान भी हो सकते हैं, एम्पैथेटिक हो सकते हैं, warm nature, cooperative and trusting person होंगे। ये सारी एनर्जी इस पर्सन की मुझे यहाँ पे दिखाई पड़ रही है। उसके बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि इस पर्सन को जैसे हैट वगैरह पहनना बहुत अच्छा लगता होगा, ठीक है, हैट वगैरह पहनते होंगे, मतलब वेस्टर्न कल्चर से काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो सकते हैं, इनको वेस्टर्न कल्चर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता होगा, ठीक है। और देखते हैं इस पर्सन की क्या है पर्सनालिटी, क्या है नेचर, क्या है एनर्जी इस पर्सन की। सो, बहुत ही ब्यूटीफुल है, नाइट ऑफ अर्थ की एनर्जी है, मतलब टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन इस पर्सन का ज़ोडिएक साइन हो सकता है, ठीक है। लॉयल होंगे आपके पर्सन बहुत ही ज़्यादा, सिर्फ आपको लेकर नहीं, मतलब अपने ज़िंदगी में जितने भी लोग रहे हैं सभी को लेकर ये पर्सन लॉयल रहे हैं, अपने काम को लेकर लॉयल रहे हैं, कमिटेड रहे हैं, ठीक है। एक एंजल की तरह ही है ये पर्सन आपके लिए, क्योंकि इतना ज़्यादा डेडिकेशन मैं देख पा रही हूँ कि कभी आपको नहीं मिला है जितना इनके द्वारा आपको मिलेगा। बहुत ऑनरेबल और बहुत काइंड इंसान होंगे, जज वगैरह भी हो सकते हैं और इज्जत भी काफ़ी ज़्यादा इनका होता होगा, ठीक है। अब कौन नहीं चाहेगा कि मुझे कोई ऐसा पार्टनर मिले जो कि जिसका बहुत रिस्पेक्ट हो, ठीक है, मतलब चार बातें कोई ना सुनाए बल्कि रिस्पेक्ट करे मेरे हस्बैंड की, मेरे वाइफ की। तो जब भी इस पर्सन के बारे में इंक्वायरी करोगे, पता करोगे, ऑफकोर्स करोगे क्योंकि शादी तो इतनी ईजिली नहीं होता, सब कुछ जानोगे तो फिर आपको समझ में आएगा कि अच्छा ये तो बहुत अच्छा है। लेकिन एक इनका कमी हो सकता है कि कुछ एडिक्शन वगैरह इस पर्सन का रहा है, ठीक है, जिससे ये पर्सन रिकवर हो गए, या फिर आपका कुछ एडिक्शन रहेगा तो भी ये पर्सन आपको वैसे ही एक्सेप्ट करेंगे और उस एडिक्शन से रिकवर करने में ये पर्सन आपको हेल्प करेंगे। ये पर्सन डॉक्टर वगैरह भी हो सकते हैं, ठीक है, ये चीज़ भी मुझे यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है। तो बात यहाँ पे ये है कि आपके ये जो पर्सन है ये बहुत ज़्यादा आपकी तरफ जॉय, प्लेजर, क्रिएटिविटी, पैशन, ठीक है, सेक्सुअलिटी, ये सब आपकी तरफ लेकर आ रहे हैं। ऑरेंज कलर इनका फेवरेट हो सकता है, इनको ऑरेंज कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता होगा, रेड बहुत अच्छा लगता होगा, येलो बहुत अच्छा लगता होगा, ठीक है, और बहुत ही ज़्यादा इंटेलेक्चुअल पर्सन हो सकते हैं, ये चीज़ यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ। और इंटेलिजेंस में भी बहुत तरह के इंटेलिजेंस होते हैं, इनके अंदर बहुत टाइप के इंटेलिजेंस मुझे दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। ये ऐसे प्लानिंग करते होंगे ना कि जैसे कि किसी को पता भी ना चले। और यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि ये अपना किसी से कंपैरिजन ना करना, ठीक है, ये सब नहीं करते होंगे, अपना समय अपने पॉजिटिव पीपल पे देते होंगे। आप इनको बहुत पॉजिटिव, बहुत अट्रैक्टिव लगोगे, ठीक है। ये आपके साथ और वक्त बिताना चाहेंगे, समय बिताना चाहेंगे, बहुत ही पोलाइटली बात करेंगे दूसरों से, मतलब जैसे तैसे बात कर ले, लेकिन जब आपसे बात करेंगे तो बहुत ही पोलाइटली बात करेंगे, मतलब इनके मन में डर होगा कि वो आपको कभी खो ना दे, ठीक है। आपके लिए ये कुछ भी करने को रेडी हो जाएंगे, ये भी चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि ये वो इंसान है जो कि आपके लिए हद से ज़्यादा गुजरने वाले हैं, ठीक है। अब तभी तो आप दोनों की शादी होगी और ऐसे ही पर्सन से शादी भी करनी चाहिए जो आपके लिए सब कुछ करे, आपके लिए कुछ भी करने को रेडी हो, तो वो वाली एनर्जी है। अब देखिए, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके जो पर्सन है इनका फेस ऐसा हो सकता है, फेस की अगर बात की जाए तो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि बहुत ही ज़्यादा डायमंड टाइप इनका फेस हो सकता है, डायमंड शेप, एंगुलर, ठीक है, widest at temple but with prominent jaw, prominent jaw होगा इस पर्सन का। उसके साथ साथ मुझे ऐसा लग रहा है कि मे बी जो चिक बोन्स है, ठीक है, चिक बोन्स जो है वो काफ़ी ब्यूटीफुल होगा इस पर्सन का, ये भी मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। आपके पर्सन का जो अगर स्किन टाइप देखा, एक चीज़ यहाँ पे क्लियर है कि जब ये पर्सन आपकी लाइफ में आएंगे आपकी लाइफ के सिचुएशंस, डिफिकल्टीज ख़त्म होंगे, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि एकदम क्रिस्टल क्लियर स्किन इस पर्सन का हो सकता है, ठीक है, एकदम क्लीन होगा, शाइनी होगा और बहुत ऑयली टाइप के नहीं होंगे, बहुत नॉर्मल होगा। मैं आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि अपने करंट पर्सन से मैच कर सकते हैं, उनको पहचान सकते हैं, ठीक है। इनका फेस मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा अपना केयर करते होंगे, चाहे स्किन केयर हो या कुछ भी हो, ये अपना बहुत केयर करते होंगे, ऐसी वाली एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। और यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि इनको एक प्रॉब्लम होगा, हेडेक का प्रॉब्लम होगा, ठीक है, ओवर थिंकिंग करते होंगे इसलिए हो जाता होगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। और उसके बाद मैं आपको बताना चाहती हूँ, फेस थोड़ा सा लॉन्ग हो सकता है इस पर्सन का। फेस पे मैं इसलिए इतना बता रही हूँ ताकि आप इनको सबसे पहले देखेंगे, इनके चेहरे को ही, ठीक है। तो जब चेहरे को देखेंगे तो उनको पहचान पाएंगे, और नहीं तो स्क्वायर शेप भी हो सकता है या फिर हार्ट शेप ऑलमोस्ट सेम ही होता है, तो वैसा हो सकता है। और चिन जो है वो इस पर्सन का पॉइंटी होगा, ठीक है, पॉइंटी चिन होगा। और यहाँ पे आपके लिए एनर्जी है कैंसर की। तो आपके जो पर्सन है इनका ज़ोडिएक साइन कैंसर होगा। काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंसिटिव और ओवरली भी हो सकते हैं, लेकिन हाँ केयर भी बहुत ओवरली करेंगे, प्यार भी बहुत ओवरली करेंगे, ठीक है। तो कभी भी आप अपने पेरेंट्स से भी दूर हो रहे हैं और किसी भी कारण की वजह से, तो ये पर्सन कभी पेरेंट्स की कमी महसूस नहीं होने दे रहे हैं, ऐसा आपको फील होगा। तो ये चीज़ है, ये वाली बात है आपके पर्सन के अंदर, मुझे तो बड़े ही अच्छे लग रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे है टॉरस। आपके पर्सन का ज़ोडिएक साइन टॉरस होगा। हनीमून पे ये पर्सन आपके साथ डेफिनेटली जाएंगे और कहाँ जाएंगे ये मन में सवाल उठ रहा होगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है हनीमून पे ये आ, कोई बहुत बड़ा डिस्को, पब, पार्टी ये सब करने के लिए नहीं जाएंगे, कोई नेचुरल प्लेस पे जाएंगे, ठीक है, और बहुत शांति से आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहेंगे। ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है आपके पर्सन का, ठीक है। और इनको मतलब अच्छा भी लगता होगा, या फिर ऐसा हो सकता है कि ये पर्सन जहाँ रहते होंगे ना वो नेचुरल प्लेस ही होगा, ऐसा मैं यहाँ पे क्लियरली देख पा रही हूँ। नेचुरल प्लेस पे ही इनका जन्म हुआ है, वहाँ पे पढ़ाई की है और काफ़ी नॉलेजेबल है, ये सब है इस पर्सन के अंदर क्वालिटीज़, ठीक है। और ये थोड़ा बहुत मेकअप भी करते होंगे, जैसे हाईलाइट, ब्लश वगैरह ये सब करना, ठीक है, बहुत कुछ होता है, मुझे उतना आइडिया नहीं है, लेकिन हाँ ये करते होंगे या करती होंगी, अपने मतलब जेंडर के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। और अगर आप फीमेल देख रही हैं तो मेल जो होंगे वो अपनी स्किन का केयर बहुत करते होंगे, और जो मेल देख रहे हैं तो आपकी जो पार्टनर होंगे वो स्किन केयर भी करते होंगे और मेकअप भी करते होंगे साथ साथ, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके बाद मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके जो पर्सन है ये बहुत ही ज़्यादा चालाक इंसान हो सकते हैं, बहुत सिक्रेटिव, बहुत पॉसेसिव हो सकते हैं, ठीक है। इनको गेस करना इतना ही आसान नहीं है, आपको बहुत ज़्यादा समझना पड़ेगा, बहुत मास्टर बनना पड़ेगा इनको समझने के लिए, ठीक है। लेकिन जब ये चाहेंगे कि चलो ठीक है तुम मुझे जान लो, तो फिर ये आपके सामने अपने आप को बिल्कुल एक खुली किताब की तरह ओपन करके रख देंगे, ठीक है। क्या क्या पसंद है तो टाइम स्पेंड करना, स्पेंडिंग टाइम इन नेचर, ठीक है, ये सब इनको पसंद है। हंसना, मुस्कुराना, रिलैक्सिंग म्यूज़िक सुनना, मसाज करना, ठीक है, खुद का भी या फिर हो सकता है आपका भी मसाज करें, विजुअलाइजेशन करना, प्रेयर करना, एक्सरसाइज करना, आपके साथ सनसेट देखेंगे, सनराइज़ देखेंगे, ये सब होगा। आपको पाकर ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा ग्रैटिट्यूड की एनर्जी में रहेंगे, ठीक है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जैसे एक सन हील करता है, वार्म करता है, चार्ज करता है, वैसे ही एग्जैक्टली ये पर्सन आपको हील करेंगे, चार्ज करेंगे, वार्म करेंगे, ठीक है। जैसे ही एक मून बहुत ज़्यादा हमें हमारे फियर से निकालता है, वैसे ये पर्सन आपको आपके फियर से निकालेंगे। जैसे एक ओशन क्लींस करता है, रिफ्रेश करता है, ठीक है, ओपन एनर्जी को इनवाइट करता है, एग्जैक्टली ये पर्सन भी आपको ऐसी तरह क्लींस करेंगे, रिफ्रेश करेंगे। इनसे बात करके आपका माइंड रिफ्रेश हो जाएगा, आपके अंदर एनर्जी, नई ऊर्जा का संचार होगा। पॉजिटिव होंगे, लेकिन होंगे तो आपके लिए ही ना, आपसे ही प्यार करेंगे, जो होंगे आपके लिए होंगे। इनको फॉरेस्ट वगैरह घूमना बहुत पसंद होगा। आपके लिए ये पर्सन जो है हर एक चीज़ एकदम बुक कर लेंगे, प्लानिंग कर लेंगे और आपको लेकर जाएंगे वैसे वैसे प्लेसेस पे, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में एक और भी अंडरस्टैंडिंग ग्रो होगी, स्ट्रांग होगी। अगर यहाँ पे जानना चाहते हो कि शादी किससे होगी, जानते हो या नहीं, मुझे ऐसा लग रहा है कि जानते हो उस पर्सन को आप, ठीक है। और मुझे तो हंड्रेड परसेंट चांसेस बहुत सारे लोगों के लिए दिखाई दे रहे हैं कि हो ही जाएगी इससे शादी जिसको आप जानते हो, ठीक है, पसंद करते हो आप उसको। वर्गो की एनर्जी है, इससे ज़्यादा हो सकता है कि आप सीधा साधा पर्सन नहीं देख रहे हो, बहुत मतलब, अ, ड्यूटीफुल टाइप ये पर्सन है, चाहे कुछ भी कर ले लेकिन अपने ड्यूटी को बहुत अच्छे से समझने वाले पर्सन है। इस पर्सन के अंदर मैं देख पा रही हूँ बहुत डीप इमोशंस है, फीलिंग्स बहुत अच्छा है, ठीक है। ये होना चाहिए हर एक इंसान के अंदर, जो कि सभी के अंदर नहीं होता, ठीक है। कुछ लोग पैसे के पीछे भागते हैं, लेकिन आपके जो पर्सन है इनके अंदर हर तरह की एनर्जी है, जो यूनिवर्सल लॉ है ये शायद इनके सबकॉन्शियस माइंड समझता है, ठीक है। कैसे लोगों की इज्जत करना है, प्यार करना है, बड़े बुजुर्ग की सेवा करनी है, ये सब इनको पता है। ये तो दूसरे के दुख को हर लेते हैं, दूसरे के दुख को हील कर देते हैं, अच्छा कर देते हैं, उसको सारे प्रॉब्लम से निकाल देते हैं। तो कहीं ना कहीं ये एक तरीके से एनर्जी गिवर है। एनर्जी गिवर जैसे सनलाइट होता है, ठीक है, अ, डांस करना हो गया, फ्रेश एयर लेना हो गया, वैसे ये पर्सन आपके लिए एनर्जी गिवर होंगे, ठीक है। आपके मन के जितने भी फियर होंगे, स्ट्रेस होगा, रिसेंटमेंट होगा, ओवर थिंकिंग होगा, ओवर वर्किंग होगा, निगेटिविटी होगी, लाइफ में कोई मूवमेंट नहीं होगा, क्लटर होगा, मेश होगा, ठीक है, सब आदतें छूट जाएंगी आपकी, ठीक है। या फिर कुछ बहुत बुरी आदत जैसे बहुत ज़्यादा जंक फूड खाना, ये सब भी इस पर्सन के साथ आप रहोगे तो एक सात्विक लाइफ आप जियोगे, अच्छा स्टेप लोगे अपने लाइफ में, ठीक है। ये पर्सन बहुत नॉलेजेबल और साथ साथ आपसे बड़े भी हो सकते हैं एज में, तीन चार या पाँच साल बड़े हो सकते हैं। साथ साथ ये पर्सन आपकी दुन-, आपको इस दुनिया की हर एक खुशी देने को रेडी हो जाएंगे। और यहाँ पे हो, ऐसा हो सकता है कि ये पर्सन आपसे फर्स्ट टाइम में इंप्रेस हो जाए और आप जितना इंप्रेस होगे ना उससे कहीं ज़्यादा ये पर्सन से मुझे ऐसा लग रहा है कि आप इम्प्रेस होने वाले हो। ये तो इम्प्रेस होंगे ही, लेकिन उसके साथ साथ आप भी इस पर्सन से बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस होने वाले हो। एक हैप्पी केमिकल्स जैसा आपके अंदर जैसा, अ, रिलीज़ होने लगेगा, इनको देखकर आपको एक अलग सा फीलिंग आएगा, ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे क्लैरिफाई करते हैं और भी कि ये पर्सन कैसे हैं, ठीक है। देखते हैं इस पर्सन के साथ आपकी जर्नी कैसी होगी। ये तो मैंने देख लिया कि कैसे हैं, लेकिन जर्नी कैसी होगी ये देखते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसा भी अभी आपके लाइफ का सिचुएशन है, जो भी अपने लाइफ में आपने खो दिया है, पहले तो वो सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। दूसरा यहाँ पे जैसा भी सिचुएशन है अभी आपके लाइफ का, इससे कहीं ज़्यादा बेहतर होगा आपके लाइफ का सिचुएशन आगे आने वाले टाइम में, ठीक है। उसके साथ साथ आप कोई भी काम करोगे उसका एक डिवाइन टाइम होगा, मतलब आपका मैरिड लाइफ आपके लिए फेवरेबल टाइम होगा, एक अपॉर्चुनिटी की तरह आपके लाइफ में आएगा। देखिए सबसे पहले मुझे ऐसा लग रहा है कि आपका जो PHYSICAL स्ट्रक्चर है, बॉडी है, या सही तरीके से हैप-, हार्मोन्स का रिलीज़ होना, हैप्पी हार्मोन्स का रिलीज़ होना, बॉडी एक्टिवेटेड रहना, ये सब आपका मैरिड लाइफ के बाद रहेगा। इस पर्सन के साथ रहोगे तो भी रहेगा, ठीक है। उसके बाद मुझे यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि बैलेंस बहुत होगा आप दोनों के लाइफ में, ठीक है। कोई ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होगा आप दोनों के मैरिड लाइफ में, आप दोनों होंगे और कोई तीसरा नहीं, ठीक है। इनका थोड़ा बहुत कुछ भी प्रॉब्लम है physical problem, तो वो सब खत्म हो जाएगा। आपका भी है, जैसे नर्व हो गया, बोन हो गया, कोई भी प्रॉब्लम शादी के बाद सब ठीक होने वाला है, ठीक है। और आप लोग बहुत ट्रैवल करेंगे, सेफ ट्रैवल होगा आप दोनों का, ओवरसीज भी हो सकता है ट्रैवल। अब ट्रैवल किसी भी तरह का होगा, लेकिन ट्रैवल बहुत ज़्यादा करोगे। ये पर्सन जो है कभी भी निगेटिविटी नहीं आने देंगे रिश्ते में। और मुझे ऐसा लग रहा है बहुत मेहनत भी आप भी नहीं कर रहे हो, वो भी नहीं कर रहे, लेकिन एक दूसरे के बीच में प्यार बहुत ही ज़्यादा है। एफर्टलेसली एंड लविंगली आपके लाइफ में हर एक चीज़ें आती चली जाएंगी, जो भी आप दोनों की ज़रूरत होंगी वो यूनिवर्स पूरा करेगा, ठीक है। और बहुत कंफर्टेबल होगा ये रिश्ता। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट तो ये होता है ना कि आप अपने पार्टनर के साथ कंफर्टेबल है नहीं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों, आप दोनों एक दूसरे के साथ काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली कनेक्टेड होंगे। आप उनके आंसुओं को पोंछोगे, वो आपके आंसुओं को पोंछेंगे और बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होगा ये आप दोनों का रिलेशन, ठीक है। आपके डिज़ायर को ये पूरा ज़रूर करेंगे, ठीक है, डिज़ायर को ये ज़रूर पूरा करेंगे। उसके साथ साथ बाउंड्रीज़ की एनर्जी है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों, आप दोनों अपने लिए बाउंड्रीज क्रिएट नहीं करेंगे, बल्कि आप दोनों एक जगह होकर, ठीक है, आप दोनों बाकी सारे लोगों के लिए बाउंड्रीज क्रिएट करेंगे, ठीक है, एक प्रोटेक्टिव शील्ड क्रिएट करेंगे। और कहीं ना कहीं यूनिवर्स भी आप दोनों के लिए एक प्रोटेक्टिव शील्ड क्रिएट कर रहा है, जिसके वजह से आप दोनों को कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। आप दोनों होंगे तो सिर्फ आप दोनों होंगे। जैसे मुझे ऐसा लग रहा है कुछ पेट पालोगे, ठीक है, कुछ पेट्स वगैरह हो सकता है, आपकी इच्छा है कि मैं पेट्स वगैरह पालूँ, तो आपके पर्सन की भी इच्छा हो सकती है, आपके जैसे ही सोच वाले हो सकते हैं। उसके साथ साथ मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन बहुत अच्छा अच्छा काम करेंगे आपके साथ, ठीक है, एक दूसरे को बहुत प्यार करोगे, हक करोगे, ठीक है, अच्छा खासा टाइम स्पेंड करेंगे आपके साथ। और कुछ थोड़े बहुत दोस्त होंगे तो उससे भी मिलवाया करेंगे, ठीक है, हमेशा आपके साथ कॉफ़ी पिया करेंगे, गाना गाया करेंगे, योगा किया करेंगे। उसके साथ साथ इनको, अ, म्यूज़िक वगैरह बहुत पसंद होगा, फास्ट म्यूज़िक बहुत पसंद होगा, ठीक है, रिमिक्स टाइप का सॉन्ग बहुत पसंद होगा, ठीक है। साथ साथ ये पर्सन ब्रीथिंग एक्सरसाइज, मेडिटेशन ये सब आपके साथ कर रहे हैं, नेचर में अच्छा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, ठीक है, सन टाइम जो है मतलब लाइक स्पेंड कर रहे हैं टाइम इन द सन, ठीक है, ये सब कुछ यहाँ पे होगा। हाइकिंग वगैरह भी आप लोग जो है हाइक मतलब हिचाकिंग, घूमना फिरना, ठीक है, या फिर पहाड़ पे चढ़ना, इस तरह की चीज़ें हो सकता है, एक्टिविटीज़ आप लोग करें। पॉजिटिव बहुत थिंकिंग होगी आपकी पर्सन की, इसलिए मैरिड लाइफ में देख पा रही हूँ कि बहुत अच्छा है, ठीक है। सो यहाँ पे देखते हैं कि आपके ये जो पर्सन है नेम इनिशियल क्या हो सकता है। आप अपने करंट पर्सन से ज़रूर मैच कीजिए। Please God give me accurate message. Personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और insta id के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। दुनिया के किसी भी कोने में है तो आप अपनी personal reading ले सकते हैं। ई हो सकता है first name initial, first name, second name, third name, कुछ भी हो सकता है। पहला आया है ई, ठीक है, तो कांटेक्ट कर सकते हैं Gmail and insta id के थ्रू। स्क्रीन पे शो किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टा का जेन्युइन लिंक मिल जाएगा और Gmail पे तो आप डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं और दुनिया के किसी भी कोने में तो भी कर सकते हैं, किसी भी टॉपिक की रीडिंग ले सकते हैं। D N L X Y F, then यहाँ पे एस है एंड थ्री लास्ट देख लेते हैं। सबसे पहले है यहाँ पे आपका please God give me accurate message O G and last one is C. ठीक है, ऑलराइट। अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपके जो पर्सन हैं ये पर्सन कौन से स्टेट के हैं। सबसे पहले स्टेट की बात की जाए Uttarakhand, Chandigarh. Alright, please God give me accurate message. Madhya Pradesh, Maharashtra and definitely Orissa से भी हो सकते हैं आपके पर्सन। एंड देन ये पर्सन हिमाचल प्रदेश के भी हो सकते हैं। और देखते हैं, please God give me accurate message. Jammu and Kashmir, Manipur, Assam, three last लेंगे। अ, यहाँ पे आपका सिक्किम हो सकता है। देन यहाँ पे है Andaman and Nicobar, last one is West Bengal. ठीक है, ये सारे ब्यूटीफुल स्टेट्स हुए। अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपके जो पर्सन है, आपके हस्बैंड या आपके वाइफ, ठीक है, अपने जेंडर के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, इनसे मुलाकात कब तक होगी आपकी, कौन से मंथ में, कौन से टाइम में। वाओ, जुलाई, ये 1 जुलाई को मैं ये रीडिंग आपकी बना भी रही हूँ, ठीक है। और उसके साथ साथ जुलाई में मिलेंगे भी, कमिंग सैटरडे, आगे आने वाले सैटरडे को मिल सकते हैं इस जुलाई के मंथ में, ठीक है। एंड देन यहाँ पे है, मैं प्रे करती हूँ कि जल्दी से जल्दी मिलो आप सभी लोग। स्प्रिंग सीजन में मिलेंगे आपके पर्सन आपको। अक्टूबर में आपकी शादी या स्प्रिंग सीजन में आपकी शादी होगी, और देख लेते हैं। विंटर सीजन में डेफिनेटली आपकी शादी होगी, ठीक है। हम्म, विद इन 2 मंथ 2 कार्ड्स और लेंगे। अक्टूबर नवंबर आपके लिए बहुत फेवरेबल टाइम होगा शादी के लिए। अगर आपके नज़र में है कोई पर्सन तो अक्टूबर नवंबर में या ठंड के टाइम में शादी कर सकते हैं। देखिए बार बार आ ही रहा है नवंबर, अक्टूबर, दिसंबर, विंटर, ठीक है, या जनवरी, ये सब समय आपके लिए अच्छा है। या विद इन 3 वीक भी आ सकते हैं। अब देखते हैं ये जो पर्सन है आपको क्या लव लेटर देना चाह रहे हैं, क्या है लव लेटर मेरे व्यूअर्स के लिए उनके futurespouse की तरफ से। सबसे पहले है you are the dream I go to every time I close my eyes. कहीं ना कहीं ये पर्सन आपको हमेशा अपने ड्रीम में, अपने सपनों में देखते हैं, और जब रियलिटी में मिलोगे तब तक एकदम फ्लैट हो जाएंगे आपके ऊपर, ठीक है। I am worried about you. ये पर्सन आपको लेकर बहुत चिंतित रहेंगे, कभी ये बाहर आपको छोड़कर भी जाएंगे तो आपके बारे में सोचेंगे आप कैसे हो कैसे नहीं हो, ठीक है। उसके बाद है you are the best thing life has given me. यहाँ पे ये कहना चाहते हैं कि तुम सबसे बेस्ट थिंग हो या बेस्ट गिफ्ट हो जो लाइफ ने मुझे दिया, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे when I see your eyes I feel like I know you from my past life. मतलब आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं कि पता नहीं जब भी हो सकता है ये पर्सन आपको देखे तो उनको ऐसा फील हो कि ये पर्सन आपको पास्ट लाइफ से जान रहा है, ठीक है। तो एक पास्ट लाइफ कनेक्शन हो सकता है, सोलमेट या ट्विन फ्लेम ज़्यादा दिखाई दे रहा है, ठीक है। उसके बाद है I feel so helpless, I want to be with you but I can't. कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जैसे आपकी खुद की एनर्जी दिखाई दे रही है कि आप इस पर्सन के साथ होना तो चाहते हैं, शादी तो करना चाहते हैं, पर बहुत हेल्पलेस है, ठीक है। और हो सकता है वो भी उस तरफ हो तो आप दोनों मिलने वाले हो बहुत जल्दी। उसके बाद और देखते हैं I want to make love with you, that's great. उसके बाद है यहाँ पे ये पर्सन जो है बहुत ही ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्टेड होंगे, PHYSICAL connection बहुत ही ज़्यादा होगा आप दोनों के बीच में, ठीक है। This connection gives me heart pleasure. देखिए ऐसा नहीं कि सिर्फ इन्फैचुएशन होगा, लस्टफुल या फिर, अ, प्लेजर, पैशन, सेक्सुअल कनेक्शन, ऐसा नहीं है, सब कुछ होगा। मतलब ये पर्सन ऐसा भी कहना चाहते हैं कि ये कनेक्शन मुझे बहुत हार्ट प्लेजर देगा। तो हार्ट प्लेजर भी मतलब बहुत ज़्यादा शांत फील करना, रिलैक्स फील करना, ये सब आपके साथ ही ये पर्सन फील करेंगे। कभी आप इनको हर्ट कर दोगे तो पूछेंगे why you did this to me, ठीक है, बहुत प्यार से पूछेंगे। उसके बाद होगा I have lost all hopes. ऐसा हो सकता है कि कुछ लोग एकदम पास्ट में जा रहे हैं, ठीक है, पास्ट के पर्सन को सोच रहे हैं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि उन्होंने सारे होप खो दिए, लेकिन भगवान आप दोनों को मिलाएगा। अगर आप चाहते हो उस पर्सन से शादी करना, ठीक है, जिसके लिए आप देख रहे हो, तो भगवान आपको मिलाएगा। और मैं प्रे करती हूँ आपके लिए, मैं प्रे करती हूँ कि उनसे आपकी शादी हो, ठीक है, वो आपके लिए एकदम बिल्कुल बेचैन हो जाए। Alright, first and last thing that comes to my mind is your name. तो आपका जो नाम होगा वही इनको बहुत ज़्यादा प्रभावित करेगा, आपका नाम इनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, ठीक है, और नाम भी बहुत पसंद आएगा और आपका काम भी बहुत पसंद आएगा, आपका नेचर भी बहुत पसंद आएगा। ये सब मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। अब देखते हैं ये पर्सन कौन से कंट्री के हैं। सबसे पहले ये पर्सन जो है यूनाइटेड किंगडम के हो सकते हैं और नेपाल के भी हो सकते हैं। देन ये जो पर्सन है आपके इराक के हो सकते हैं, पलाऊ, डिवाइड करके मैं देख लेती हूँ, ठीक है। Please God give me accurate message. सबसे पहले ये पर्सन आपके होंगे Belgium, Malaysia. Please God give me accurate message for my dear viewers. Then ये जो पर्सन है मालदीव्स के हो सकते हैं, ठीक है। और देखते हैं, जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके लिए परफेक्ट मैसेज आए। ऑलराइट, फ्यूचर में भी आपके लिए बहुत सारे ब्यूटीफुल रीडिंग मैं बनाऊंगी और मैंने बहुत सारे बना रखे हैं, तो आप सभी लोग देख सकते हैं। अब देखिए ये पर्सन यूएई के भी हो सकते हैं, हो सकता है आप खुद भी यहाँ रह रहे हो, ठीक है। यहाँ पे मिल सकते हैं यूक्रेन, एंड यहाँ पे एक और है वो है आपका हैती, ठीक है। तो ये सारे तो हुए कंट्रीज़, लेकिन कुछ और भी कंट्रीज़ हैं, जैसे ये पर्सन आपके हो सकते हैं Liechtenstein, Finland, Netherland. Alright, please God give me accurate message for my dear viewers. Poland के भी हो सकते हैं, ठीक है, एंड इंडिया, यूएसए, एंड दो तीन लास्ट देख लेते हैं। So please God give me accurate message. Alright, Bulgaria, Australia, Switzerland, and last one is, please God give me accurate message for my dear viewers. कहाँ से होंगे इनके पर्सन?
ओके, सो ये जो पर्सन है आइसलैंड के भी हो सकते हैं। तो ये सारे ब्यूटीफुल कंट्रीज जैसे कनाडा, यूएसए, आइसलैंड, इंडिया, ये सब जगह से आपके पर्सन होंगे ही होंगे। अब देखते हैं आपके पर्सन आपको क्या लव सॉन्ग डेडिकेट कर रहे हैं अभी के अभी। So please God give me accurate message for my dear viewers. क्या लव सॉन्ग मिल रहा है मेरे व्यूअर्स को उनके futurespouse की तरफ से? सबसे पहले है hate the way by G Eazy, ठीक है। मतलब ये कहना चाहते हैं कि मैं एकदम बिल्कुल पागल सा हो चुका हूँ, मतलब हेट करता हूँ मैं, इतना तुम्हें कैसे मिस कर रहा हूँ, ऐसा ये कहना चाहते हैं। ऐसा हो सकता है कि ये मैसेज आपके करंट पर्सन की तरफ से भी हो। Treat you better by Shawn Mendes, ठीक है। एंड, uh, जितना ये पर्सन आपको प्यार करेंगे उससे ज़्यादा इनको लगेगा कि मैं और भी कर सकता हूँ, कर सकता था, मैं डिस, मैं लाइक मेरे अंदर वो है कैपेबिलिटी कि मैं कर सकूँ। मतलब ऐसा इनका थिंकिंग होगा कि आप वो इंसान हैं जो कि आप डिजर्व करते हैं बहुत सारा प्यार, ठीक है। उसके बाद है never forget you by Zara Larsson. तो ये सॉन्ग भी आपके पर्सन आपको डेडिकेट कर रही है। 3 सॉन्ग्स हुए। अब मैं आपको बताऊंगी कि फर्स्ट टाइम कहाँ मुलाकात होगी इस पर्सन से आपकी। Train station, out of station, zoo, bus stop, mall, temple, work place, other country, food court, gym, और देखते हैं cinema, water park, holy places, airport. Then ये पर्सन आपको जू में मिल सकते हैं, स्पोर्ट्स शॉप पे मिल सकते हैं, बेकरी में मिल सकते हैं। एक लास्ट है वो है आपका पार्क, ठीक है। तो ये सारे प्लेसेस हुए। अब मैं आपको बताऊंगी कि आपके जो पर्सन है उनका प्रोफेशन क्या हो सकता है। ये इंपॉर्टेंट है, सो मैं सबसे पहले ये देख लेती हूँ प्रोफेशन, ठीक है। ऑलराइट, प्रोफेशन की बात की जाए तो फिजिशियन असिस्टेंट हो सकते हैं, businessman, business women, agriculture inspector, agriculture field के भी हो सकते हैं। देन ये पर्सन एक राइटर हो सकते हैं, doctor, pilot, bank PO, accountants, software engineer, scientist, marketing manager, media buyer. Then यहाँ पे है clinical psychologist, painter, pharmacist, cardiologist, urologist and photographer, body builder, architect, librarian, singer. And last देखेंगे एक, वो है आपका web developer, process engineer, solution architect, network administrator, ठीक है। तो ये सारे ब्यूटीफुल प्रोफेशन आपके पर्सन के हो सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे मैं बता देती हूँ जाते जाते कि आप दोनों का मैरिड लाइफ होगा कैसा।
Please God give me accurate message for my dear viewers, कैसा होगा मैरिड लाइफ, ठीक है। तो सबसे पहले है अट्रैक्शन एंड न्यू स्पार्क। आप दोनों के बीच में जो प्यार है वो हमेशा बना हुआ रहेगा, बहुत सारा अट्रैक्शन होगा और हमेशा स्पार्क बना हुआ रहेगा, ठीक है। आप फर्स्ट सेकंड थर्ड मैरिज वाले जो भी आप देख रहे हैं, मन में डर है, कंफ्यूजन है कि पता नहीं फिर से क्या होगा, तो सब अच्छा होगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप मिले ही कहाँ थे अपने ट्विन फ्लेम से, अब मिल रहे हो ना, तब बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल कनेक्शन हो रहा है। इसीलिए यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि एकदम अपना सर ऊंचा करके एकदम कॉन्फिडेंटली अपने पर्सन के साथ हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपके पर्सन तो खैर बहुत ही ज़्यादा कंपैशनेट एंड वाइस होंगे, इसलिए आप दोनों का बहुत वाइस एंड कंपैशनेट लव होगा एंड बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस एंड इंस्पायरिंग लव होगा। ये ऐसा प्यार होगा, इतना ब्यूटीफुल लव होगा कि दूसरों को भी इंस्पायर करेगा। जैसे हो सकता है अगर आप दूसरे रिलीजन या दूसरे कास्ट में भी जाके शादी कर रहे हैं तो ये दूसरों को डर होता है कि पता नहीं हम कर भी पाएंगे या नहीं, लेकिन जब आप करोगे तो आप लोगों के लिए मतलब बहुत ज़्यादा मोटिवेशन बन जाओगे आप दोनों ही, तो वो लोग को भी हिम्मत आएगी कि चलो हम भी प्यार करते हैं, हम भी करेंगे। तो ये एक तरीके से आप मोटिवेशन भी बन के सामने आ रहे हो आप लोगों का ये मैरिड लाइफ या लव, ठीक है। होप आपको क्लैरिटी मिली है, समझ में आया किससे होगी शादी, कैसे होंगे और कैसा होगा आपका मैरिड लाइफ। हो सकता है रिलेशनशिप में आके आप फिर शादी करें, ये चीज़ है। टेन परसेंट लोगों के लिए हो सकता है कि अरेंज मैरिज हो, ठीक है, ये आपकी इच्छा पे डिपेंड करता है। लेकिन हाँ, अगर आपकी इच्छा है कि शादी करंट पर्सन से ही करनी है, अपने क्रश से ही करनी है, होगी ही होगी डेफिनेटली, मैं प्रे करती हूँ, ठीक है। तो जल्दी से कांटेक्ट कर लीजिए Gmail and insta ID के थ्रू, जो कि स्क्रीन पे शो किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, और अपनी personal reading ले लीजिए, बुक कर लीजिए, दुनिया के किसी भी कोने में किसी भी टॉपिक पर ले सकते हो, ठीक है। सो चलते हुए टेक केयर, अपने ख्याल रखिएगा, अपनी फैमिली का भी लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अपना छोटा सा एफर्ट दिखा सकते हो, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं हमेशा इस तरह के ब्यूटीफुल रीडिंग आपके लिए बनाते रहूँ। Okay, so bye, take care.